आज यूदी एफ कटल फार्म आया हूँ यह इसकी जगह लोकेशन किया है फारीद भाई यह मेमन कोट जमी मेमन सब्साइटी अचा फारीद भाई हमारे साथ हैं यूदी एफ कैटल फार्म से आज हम जो है वो कैटल फार्म विजट करेंगे पूरा आपको दिखाएंगे और मैंने कभी से पहले कैटल फार्म विजट नहीं किया कि कुरबानी के जनवर आते हैं अगसा फेस्बूक के विडियो देखिए कि जानवर किस तरह तरह नों को खया लगा जाता है लेकिन आज फर्स टाइम है कि मैंने कोई किटल फार्म विजट कराएं तो जानवरों के बारे में हम डिफ्रेंट इंफर्मेशन भी आ मैं यही देख रहा था कि कुछ देर पहले जो है वहां पर खड़ेते जानवर सारे और अब इनको इधर ले आए तो यह सन बात अच्छा सन बात इनके लिए क्यों जरूरी होती है पहले इंको शावर दिलाते हैं रोज सुबा शावर दिलाने के बाद पर इंको चाले दूपर अजा फ़रीद आई पूरा प्रॉसस बताएं इसके अंदर के मतलब जानवर क्या आप लोग ब्रीडिंग करते हैं या बच्छे आपके पैदा होते हैं नहीं आप इंसे खरीद के लेकर आते हैं फिर आप इनके परवेश करते हैं क्या होता है दोनों सुर्ते में होता है अब अलागा शुकर है कि वह बस्ता समारा स्टार्ट हो गया हमारा अपना एक साइकल बगना शुरू हो गया हम बना चीग मुक्तलिफ मुलक शेहरों से लेकर आते हैं को रहीमिया खान से प्रिसाहिवाल से जहां कि जो सबसे बैस्ट हमें चीज़ मिलती हैं मुहां से उसको प्रिक करते हैं और जब हम लेते हैं तो बहुत चोटे होते ही हैं अच्छा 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 गाहां हैं कि जो बच्चे होते हैं वो मुझे बहुत प्यारे लगते हैं यहां पर बच्चे भी देखने को मिल गए हैं कितना प्यारा बच्चा है माशालला तो अच्छा यह इसकी एज कितनी होगी फरीद भई ये तक यह था बन तीन से चार मेने का भी है अच्टीन से 4 मेने का थीक है और ये इसकी जो है वो डाइट किया होती है क्या खिलाते पिलाते हैं इसको ये माज़गी ज़र रखता है पेशाब्रा नहीं सकता है कितने टाइम के बाद शूरू होती जूराइन से शुछ चाल बढ़ जाते नाखुन नहीं काटेंगे तो यह लंगणान पन्न हो जाएगा यह नाखुन काटेंगे इनों की जाल अच्छी चलेगी जानवर अपने खाने पिने में सेट रहेगा नाखुन जब नहीं काटेंगे तो यह हमें बुरा लगेगा यह हर जानवर को काटा जाता है यह तीसरे मेंने यह हमारे इनों को सेट करना होता है यह जरूरी है यह जरूर माशाईलल, देखें, जानवर आ गिया यह जिस तरह के हम फेस्बुक बड़े कैटल फार्म के अंदर जानवर होते हैं, माशाईला, माशाईलल कितना जबड़तर्स जानवर है , अच्छा ये कहा की नसल है ? यह क्रॉस है विसे ब्रामन नसल के लाता है अच्छा ब्रामन के था है इसकी हाइट उसी बहुत डिफेंट होती है आम जानवर से यह आपको नज़ा रहा हो गाएगा जितने होगा जितने और जानवरों से बहुत अलग जैसे हो नहीं बोड़ी बिल्डर टाप की जाती हो जा पर आशी के बाद तीन कीलों खली होती है तकरिम इला किसका 10-12 किलो एक डी मिल्ण का चुपकाएंगे एक उस तरफ लगा यगा घया उस तरफ एक उस तरफ कपड़ा लगाएगा उसको पर इसकी यह मालश हो जैते पिर इनका थकन बूरज हो जाती हैं जिस तरह घर में हमारे बच्चों की परवर allora होती है इसी तरह इन जानवाँ का खयाल लगा जाता है इतना आसान नहीं इतना बढ़ा करना जा intenड़ इतना खुबसूरस जानवा है यह इसा ही नहीं मिलता है means très कि और साउल हमें क्या तियाते होती है aller गर्मी में तो पर दिये जाते हैं पेक रिया जाता है पेक के बाद मालश करने पर दिए रात को तक करिबना हम आठ वजे खड़ा करेंगे लड़के बारां बज तक इन्हों की जाती है पर अपनी यह सहत में सेट रहते हैं अच्छा यह अभी जो जानवर यह कितने दांट का है यह सरा दौन राइडर रेन का सबसे बड़ा बिल्कुल तुर्गुत की तारा जो है वो गोड़ा चला रहा था हाथ छोड़ का ऐसे कर गोड़े आपने क्यों रखें में बताएं यह संद्ध रसूल सल्लम भी है और हम मुझे खुदको बश्पन से शौक भी है मेरे बच्चों को भी शौक ह अब पूरा क्या ज़या तो असलता हमाई नियत एक हम संद्ध पूरी करें आपक्सर आप आते हैं होर साइडिंग करते हैं आपके बच्चे बच्चे घोड़े भी इनों ने खुबसूरा दखें एक ब्लैक है और एक ब्राउन भी है दो ब्राउन है बलके तो माशाला गोड इसका प्रॉपर निजाम है और जितनी भी गंदगी होती है इसको टाइमली साफ किया जाता है ताके जानवर जो है वो बिलकुल चमकते रहे हैं अब जानवरों को भी आप देखें माशाला किस तरह पॉलिश हो रहे हैं जैसे हम लोग रोजाना नहाद होगे फ्रेश होते ह तब ज़ी जानवर इतना खुब्सक्राइब इतना बड़ा होता आचा यह जो है वो यह जो है वो है आश्ट्रेलीयन एफ रहा हे पर अचा यह नॉल मल जानवर के इंदर जो सही वाल बगेरा के आप बता रहे हैं और ऑस्ट्रेलियन के लिगोश में भी फर्क होता है या ग लोग बड़े जानवा के शौक रखते फिर वो गोष्ट के चगरवन नहीं पड़ते लोग अच्छा बस खूबसरत हो बिल्ड अच्छी हो तो ले लेते हैं तो अच्छा इसमें दोनु में से गोष्ट किसका अच्छा होता है ऑस्ट्रेलियन लोग अपने शौक से लेते हैं अच्छा वाहत बाइक तो यह ब्लाक घोड़ा है कौन जी नसल का इसके बारों कुछ पताएं तकी बरन पांच साल के आसपास है और यह देसी नसल का खोड़ा है बसे इस की यह कौन जाना महीं होती है और इस गोड़े की वर्थ कितनी है यह ढ़ीन पर शे आप श्याब ज् में भी नसल से और यह नसल को लुकछानि देसी है इसको चारोंग के ने पांचाववा निशांवा के तो नसल के जाते हैंए नक्रत हैं सबसे हाइट उची जो है ना वह इस घोड़े की है माशाला अचाहिए मिट्टी इसके उपर साफ करें जब घोड़ा जो सुबहा हमने राइडिंग गया रखी तो घोड़ा जब ठक जाता है तो फ्रेश होने के लिए जो हमने देखा कि मिट्टी में थोड़ी सी चलांगे जाले ना तो बहुत यह जो है वह इसका तरीके कार रहे कुद्रत अला कि जो हर किसी का अपना अपना एक निजाम होता है इस तरह क्रॉस है अच्छा और जी विलकुल इसकी हाइड जो है वह अगर यह साथ खड़ा हो तो मेरे से भी उची इसकी हाइड इससे अंदाद लग अच्छा तो यह था यूड़ी एफ कैटल फार्म जो हमने विजट किया आपको इंट्रस्टिंग घोड़े वी हैं चलांग मारते हैं बहुत जबर्दस्त है और जानवर भी मार्शालें के बहुत खुबसूरत है और तैंक्यू सो मुच वरीद भाई आपने अपना फार्मा